धर्म के अधार पर देशभक्ति और देशद्रोह का पाठ पढ़ाने वाले मोहन भागवत जी से मैं पूछना चाहता हूं, क्या जिन लोगों ने भारत छोड़ो आंदोलन में सहयोग नहीं किया था, अंग्रेजों का साथ दिया था, क्या आप उनको देशभक्त कहोगे? क्या जिन लोगों ने 52 साल तक अपने कार्यालयों पर तिरंगा नहीं फहराया, क्या आप उनको देशभक्त कहोगे? क्या जो संविधान को नहीं मानते हैं, क्या आप उनको देशभक्त कहोगे? क्या जिन्होंने महात्मा गांधी जी की हत्या की थी नाथूराम गोडसे ने, क्या आप उसको देशभक्त कहोगे या एंटी नेशनल कहोगे? क्या जिन्होंने राजीव गांधी जी की हत्या की, क्या आप उसको देशभक्त कहोगे या एंटी नेशनल कहोगे? मोहन भागवत जी, मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा, दुनिया का कोई भी धर्म हो, चाहे वो क्रिश्चियनिटी हो, चाहे वो हिंदू धर्म हो, चाहे वो इस्लाम हो, सारे के सारे धर्म एक ही बात करते हैं, भाईचारे की, सत्य की, अहिंसा की। आप धर्म के अधार पर देशभक्ति का पाठ पढ़ाना कृपया करके बंद कर दीजिए। आप ये मत बताइए कौन देशभक्त है कौन देशद्रोही है, ये अदालत तय करेगी, क्योंकि आप बरसों से आपका संगठन डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी से ही इस देश को बांटता हुआ आया है। आप देश को बांटना बंद कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत।